अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cats and birds club. मैं हूं Farrukhshahzad और आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक है। मुझसे बहुत से व्यूअर्स ने और सब्सक्राइबर्स ने ये क्वेश्चन किया है कि कैसे पता चलेगा कि जो किटन्स में कैसे पता चलेगा कि ये ट्रिपल कोट है या डबल कोट है, क्योंकि किटन में ये जानना थोड़ा सा मुश्किल होता है, थोड़ा सा टेक्निकल होता है। तो मैंने अपनी लास्ट वीडियो में जो बताया था आपको कि बड़ी कैट के बारे में बताया था कि कैसे चेक करना है कि वो डबल कोट है या ट्रिपल कोट है, तो वो थोड़ा सा उससे इजी था, लेकिन ये भी बहुत ही सिंपल और इजी स्टेप है। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको पता चल सकता है कि आप जो किटन बाय करने वाले हैं, जो किटन ख़रीदने वाले हैं, वो डबल कोटेड है या ट्रिपल कोटेड है। तो आजकल अक्सर ये बहुत ज़्यादा फ्रॉड होता है कि वो आपको छोटे छोटे बालों वाला किटन दे देते हैं और बोलते हैं कि जी ये बाद में इसके बाल लंबे हो जाएंगे, इसकी मदर देखें, इसके फादर देखें, ये ट्रिपल कोटेड है, बिल्कुल प्योर है। तो उसके बाद जब आप इसको घर पे ले आते हैं, आप इसकी केयर करते हैं, तो वो आपको अच्छा लगता है, आपसे यानी कि आपको उससे प्यार हो जाता है बिल्कुल, कि वो एक घर के एक फ़र्द की तरह आपको लगता है। तो जब आपको पता चलता है कि ये वो प्योर क्वालिटी नहीं है जो आप रखना चाहते थे, तो शॉपकीपर ने या जिससे भी आपने लिया है उसने आपसे फ्रॉड किया है, तो उसके बाद आप उसको बोल तो सकते हैं, लेकिन फिर आपका वो किटन निकालने को दिल नहीं करता कि आप उसको घर से बाहर निकाल दें या उसको सेल करें, क्योंकि आपने उसकी केयर की होती है। तो ये बिल्लियाँ हैं ही ऐसी, किसी तरह का भी किटन आप अपने पास पालेंगे ना तो वो आपको ऐसे लगेगा जैसे अब उसके बगैर आपका गुजारा नहीं है। वो इतना ये फ्रेंडली जानवर है, इतनी अच्छी जो सा इतना अच्छा पेट साबित होते हैं ये वाले कि इनको फिर जो लोग बिल्लियाँ पालते हैं, जो लोग किटन्स पालते हैं, तो वो फिर इनके बगैर नहीं रहते, वो अपनी फिर थ्रू आउट लाइफ में इस तरह की चीज़ें पालते रहते हैं। तो मैं आपको बताने वाला था कि अब जो आपने किटन बाय करना है तो वो कैसे पता चले। What ever के कहीं से भी आप बाय करें, किसी भी वेबसाइट से करें या किसी भी शॉप से करें, तो आपको अगर ये पता है कि किटन की क्वालिटी जो सी है वो कैसे जाननी है, कैसे पता करना है कि वो डबल कोट है या ट्रिपल कोट है, तो आपको मैं सिखा देता हूँ, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और मैं अपनी वीडियोस में बताता भी रहता हूँ, मैंने आपको बताया हुआ है कि डॉल फेस में और दूसरे फेसेस में क्या फ़र्क है, आपको दिखाया हुआ है बल्कि सामने। उसके बाद बड़ी कैट्स का भी बताया था कि कैसे चेक करते हैं इनके बाल डबल कोटेड हैं या ट्रिपल कोटेड हैं। इसी तरह मैं इस किटन का आपको बताता हूँ। ये मेरे पास अब किटन है, ये अराउंड टू मंथ है, बल्कि टू मंथ से भी थोड़ा छोटा है। तो किटन हमेशा बाय करते वक्त टू मंथ्स का ही लीजिए, क्योंकि टू मंथ्स के किटन जो से हैं हेल्दी होते हैं, उन्होंने काफ़ी वो बिल्ली का जो सा है वो मिल्क पिया होता है, जिससे उनमें ताकत होती है, तो वो बीमार कम होते हैं।
तो ये मेरे पास किटन है, तो बाय लुक देख लें, बाल छोटे नहीं हैं, बाय लुक भी ये ट्रिपल कोट अपना आप बताएगा कि जी मेरे बाल लंबे हैं और मैं वाकई ट्रिपल कोट हूँ। उसके बाद इनकी टेल का बड़ा होता है। अगर आपको लगे कि इसकी टेल छोटी है तो ट्रिपल कोटेड में हमेशा टेल छोटी ही होती है। अगर आपको पतली टेल और लंबी टेल मिलेगी तो वो ट्रिपल कोटेड नहीं होगा। दूसरे नंबर पे इसके बालों में ऐसे उंगली रखें, यहाँ से दरमियान से सेंटर से बालों में ये उंगली रखें, ये। अब इसके बाल जो से हैं, इसका फ़र मेरी उंगली के तीन सेगमेंट है, तीन हिस्से, एक दो तीन। जो पहला हिस्सा है वो क्रॉस करके सेकंड हिस्से तक इसके बाल आ रहे हैं, तो ये ट्रिपल कोटेड की निशानी होती है। अगर सेकंड हिस्से से भी आगे दो हिस्से क्रॉस कर ले, अगर किटन क्रॉस कर ले तो वो extra long extra long coated में आ जाता है। तो अगर ये आ, पहला हिस्सा कवर करके सेकंड हिस्से पे आ जाए तो ये ट्रिपल कोटेड होता है। तो जैसे ये मेरे सामने ये ट्रिपल कोटेड किटन है, और अगर इससे नीचे हो, पहला हिस्सा क्रॉस ना कर सके तो वो फिर डबल कोटेड में आता है। और अगर आपकी उंगली का पहला सेगमेंट आधा रहे, आधे से भी नीचे चला जाए, यानी कि उसके इतने छोटे छोटे बाल हों, तो वो फिर सिंगल कोटेड ही होगा, वो फिर डबल भी नहीं होगा। तो जिनको अक्सर आजकल डबल कोटेड भी कहकर जो सेल कर देते हैं तो वो गलत है। इसीलिए व्यूअर्स आपने ख्याल रखना है इस बात का। मैं आपको अपनी वीडियोस में गाइड करता रहता हूँ। मैंने सारी वीडियोस जो सी हैं बड़ी यूनिक करके बनाई हैं कि ताकि आम लोगों को, हमारे जैसे लोगों को पता हो कि कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। मैंने वीडियोस में जो सा आपको डॉल फेस का और पंच फेस का, सेमी पंच फेस का, उनका भी बताया हुआ है। बड़ी कैट्स का भी मैंने आपको बताया कि कैसे चेक करना है उनको, उनको कोई बीमारी वगैरह तो नहीं है, उनके फ़र क्वालिटी कैसी है। उसके बाद छोटी कैट का भी मैं आपको बता रहा हूँ कि उसकी फ़र क्वालिटी कैसे चेक करनी है आपने, कि डबल कोट है या ट्रिपल। तो मैंने सारी आपको बता दी हैं। इस किटन के बारे में थोड़ा सा बताता चलूँ कि ये मेरे पास ट्रिपल कोट किटन है, सेमी पंच में है, और देखें इसके कलर कितने यूनिक हैं। तो इसमें ब्लैक कलर भी है, इसमें ग्रे भी है, इसमें ब्राउन है, लाइट ब्राउन है और वाइट कलर भी है। तो यानी कि अब अगर ये मेरे पास अडल्ट हो जाती है, बड़ी हो जाती है, उसके बाद किटन डिलीवर करती है, तो सारे कलर्स जो हैं वो आ जाएंगे। और जिन लोगों को किटन्स का शौक़ होता है कि उनके पास किटन्स आएँ, उनकी कैट जो है वो किटन डिलीवर करे, तो वो इतने कलरफुल किटन देखकर तो वो बहुत खुशी होती है कि इतनी सारी वैरायटी आपके पास एकदम से आ जाती है। तो मैंने अपनी वीडियोस में आ, दिखाया हुआ है कि मेरे पास किस किस कलर के किटन आ गए थे। तो मेरी जो बड़ी कैट है वो सेम टू सेम ऐसी है, तो इस वजह से मल्टी कलर जो है किटन्स वो आपको मिल सकते हैं। तो मैंने जो आपको बातें बताई हैं उसको आपने आ, याद कर लेना है, नोट कर लेना है, तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। तो व्यूवर्स ये थी आज की वीडियोस। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है, आपको मेरा चैनल जो उनसे अच्छा लग रहा है तो उसको सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को भी इस चैनल के बारे में बताइए। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।